स्वागत है दोस्तों, I hope आप से बच्छे होंगे और अच्छे से प्रिपेर कर रहे होंगे दोस्तों एक बात आप से कहना चाहता हूँ फ्रेंकली कि आप लोग वेट ना करें कि कब एडमिट कड़ाएगा एक्जाम डेट, अगर एक्जाम डेट से परिशान है कि कब होगा अब देखिए, एक्जाम डेट अगर आप देखेंगे नोटिफिकेशन में तो आपको पता है कि पता होगा, October, November लिखा गया था October तो खतम हो चुकी, अब बचा है November तो आपका November में exam कब होगा? यह suspense है ना? तो एक बात बताता हूँ आपको, एक चीज तो आपको पता है कि November में confirm exam होना है, दूसरी बात आपको exam के लिए gapping 12 से 13 दिन ही का ही मिलेगा maximum, maximum तो maximum अगर जाए तो 15 दिन जाता है, अगर मालो आज दो तारीक है, अगर आज admit card आपका out होता है, तो ठीक, 14 दिन का आपको यह exam हो जाएगा, तो जादा दिन का आपको gapping नहीं मिलेगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप लोग time waste ना करें, preparation पर फोकस करें, और I hope यह apprentice ज्यादा टफ नहीं होती, जोब आराम से आप ले सकते हैं, आपकी अच्छे preparation है, आप अराम स जैसे first week है, जैसे मैंने आपको बताया first week, तो कोई भी time यह first week चल रहा है, कोई भी time में आपको SBI का, Apprentice का admit card आ सकता है, और दूसरी बात, एक दिपावाली का समय है, उससे एक दिन पहले आपका SBI Apprentice का, आपका यह admit card आ सकता है, तो hopefully exam कब तक होने का chances है, अगर देखा ज सकता है, second week, वही 10 से 12 दिन का आप gaping ले सकते हैं, maximum 15 दिन का gaping ले सकते हैं, उससे जादा SBI नहीं देगा, prelims हो या means हो, या कोई भी exam हो, SBI का यही condition चलता है, तो I hope आप समझ गया होंगे, तो बस countdown start है, कोई भी समय, आज मैं यह video बना रहा हूँ, आज भी आपका admit card आ सकता है, तो बस आप preparation करें, positive रहें मेरे भाई-बें, positive रहें और बस मेहनत करते रहें, तो I hope मैंने पुड़ा information देनी की कोशिश किया हूँ, अच्छा लगाओ, तो ज़रू like कर देना, और हो सके तो subscribe कर देना, चलिए फिर मिलते हैं लोग next वीडियो में